नमस्कार दोस्तों मैं आशुतो उस्तिवारी आई बीपेसमासरी के इस चैनल पे आप सभी दोस्तों का बहुत-बहुत स्वागत करता हो दोस्तों टुडेस टॉपिक इस अफ अपॉइंटमेंट आज हम जून अक्टोबर सौरी अक्टोबर 2018 के फेमस अपॉइंटमेंट के बार में हम डिसकस करेंगे फ्रिंट्स सो लेटस स्टार्ट देशन देखें ये फिगर में आपको जो दिख रहे हैं इनका नाम है रंजन गगोई इन्हें सबको पता है कि ये अभी इंडिया के 45th C.J.I के रूप में इनका अपॉइंटमेंट हुए चीफ जस्टिस अफ इंडिया 46th C.J.I इनके नाम में लगा हुए मिंस ये अश्रम के रहने वागा है ये अश्रम के रहने वागा है चाले हैं अश्रम और ये पहले अश्रम के जो गोवाहाटी हाई कोड थी उसमें एडवोकेट थी गोवाहाटी हाई कोड में ये जज थे और ये जो फिगर आपको दिख रहा है और आपको सबको पता है कि इराक की जो कैपिटल है वो है बागदाद और करेंसी इस दिनार तो ये याद रखने वाली बात है दोस्तों नाव नेक्स्ट पे प्रोसेड करेंगे आप स्क्रीन शॉट लेते चलें ये फिगर बहुत ही इंपोर्टेंट है सबको पता है और इनका अपॉइंटमेंट नहीं हुए बट इनके प्लेस पे जो हैंड ओवर चार्ज करेंगे उनका नाम है शन्दीप बक्षी बी एके एस एचाई शन्दीप बक्षी इस देन्यू एम्डी एंड सीओ आफ आइसी आइसी आई नाव प्रोसेड करेंगे दोस्तों नेक्स की तरफ येस ये फिमस पास्नालिटी कोई और नहीं संजे वर्मा है ही इस संजे वर्मा और शंजे वर्मा की जो अपॉइंटमेंट है ये इंडिया अंबाजडर टो इस्पेइन के पोस्ट पी की गई है इंडिया अंबाजडर टो इस्पेइन मिन्स इस्पेइन के लिए इंडिया के राजदूत के फॉर्म में शंजे वर्मा इस अपॉइंट एडिशनल सेक्रेट्री थे और आपको पता है कि स्पेन की कैपिचल है मैड्रेड एंड करेंसी इस नन अन यूरो कि येस नेक्स्ट करेंगे ये बहुत ही फेमस पस्नाल्टी बिजनेस पस्नाल्टी इनका नाम है विक्रम लिमाए विक्रम लिमाए ये जो National Stock Exchange है जिसको हम NSE बोलते है National Stock Exchange इसके MD and CEO है बट ये इनकी quality नहीं है अभी इनका हुआ क्या है कि इन्हें एक Working Committee के द्वारा जो एक Working Committee है World Federation of Exchange WFC WFE World Federation of Exchange इसकी Working Committee के Chairman के रूप में इनकी appointment की गई है He is appointed as Chairman of Working Committee of World Federation of Exchange बहुत ही important news है ये आ सकते हैं आने वाले exams के लिए Yes, now next देखें इनका नाम है Brett Karnow B-R-E-T-T Brett K-A-R-A-N-A-U-Z-S Brett Karnow ये UN Supreme Court के Chief Justice बने है Union Supreme Court जो United Nation Supreme Court है उसके Chief Justice के रूप में इनकी appointment की गई है ये UN के 1114th Chief Justice के रूप में इनके appointment हुई है कुछ exams point of view से ये कुछ ज़्यादा important नहीं है दोस्तो Now देखें ये figure बहुत ही important figure है US की one of the important figure इनका नाम है Nicky Helle इन्होंने कोई appointment नहीं मिले इन्हें बलकि इन्हें resign इन्होंने अपनी resignation दिया हुआ है ये US के ambassador थे UN में United Nations में She works as the ambassador of United States in United Nations November 2016 से ये ambassador के post पे serve कर रहे थे and before ambassador she was work she was appointed as a governor of Coralina एक state है US की Coralina वहां की governor थी कब जब इनका appointment UN में हुआ था उसकी पहले अभी फिलाल इन्होंने United Nations में US के ambassador के form से resignation दे दिये है Don't forget to take this screenshot Yes friends one of the most important appointment Rakesh Sharma सबको पता है Rakesh Sharma कौन है Rakesh Sharma जी हाँ ये वही Rakesh Sharma है जिन्होंने कुछ दिन पहले MD CEO के post for Canada Bank कि ये MD CEO थे इन्होंने MD CEO के post से resign किया था दोस्तो ओके बट ये news नहीं है News ये है दोस्तों कि इन्हें अभी IDBI Industrial Debit Bank of India ने Development Bank of India ने Industrial Development Bank of India ने इन्हें अपना MD CEO के post पे appointment दिया है दोस्तों So new MD CEO of IDBI Bank is Rakesh Sharma He will replace He will replace S.S.S.R.I.R.A.M. ये S.S.S.R.I.R.A.M. को replace करेंगे दोस्तों और आपको पता है कि IDBI का जो headquarter है वो Mumbai में है और IDBI के establishment 1964 में की गई थी दोस्तों येस इन्हें 6 months के लिए एक important news इन्हें 6 months के लिए only a point किया गया है दोस्तों Now next Yes He is none other than Mahesh Reddy One of the renowned personality of India Mahesh Reddy Hope so आप सब इन से परिशीत होंगे ये PhD CCI PhD CCI ध्यान से दिखेगा PhD CCC इसका मतलब क्या होता है कि PhD Chamber of Commerce of Commerce and Industry PhD CCCI के PhD Chamber of Commerce and Industry ये एक union होती है जो commercial field में जो जिनकी shops रहती है फिर business रहती है उसका इने हेट बनाए गया है दोस्तों PhD CCI के appointment हुए भी हेट के form पे तो इससे कुछ ज़्यादा questions नहीं आएंगे अगर पूछा जाएगा Who is the new appointed as the chairman of PhD CCI तो आपको बस answer करना Mahesh Reddy Now Yes देखिए ये personality आपको सकल से दिखने में लग रहा है that he is the genuine genius personality और इहां जी है ये personality जो है इनका नाम है प्रवीन श्रीवास्तों प्रवीन श्रीवास्तों दोस्तों प्रवीन श्रीवास्तों ये अभी इंडिया के 3rd Chief Statistician बने है ध्यान देखिएगा 3rd Chief Statistician बने है जो Statics के करते हैं इंडिया के 3rd Chief Statistician बने है इनका tenure 2,022 तक रहेगा बस ध्यान रखना है दोस्तो ये फिलहाल अभी इंडियन स्टाटिस्टिकल आफिश में ये जॉब कर रहे थे दोस्तो नाउ नेक्स्ट पे प्रोसेड करेंगे जी हाँ आपको इनका नाम तो क्लियरली दिक रहा होगा दोस्तो तुशार मेहता जो है वो फिलहाल उन्हें इंडिया का सॉलिटीर जेनरल बनाया गया है अब ये बात होगी कि सॉलिटीर जेनरल की जो पोस्ट होती है वो होती क्या है दोस्तो बैसे कि लिए अगर देखा जाए तो ये solitaire general की जो post होती है ये second law highest law officer की post होती है highest law officer की post होती है यानि अगर बोला जाए तो सबसे बड़ी जो law officer की post होती है वो होती है attorney general की और उसके बाद जो आते हैं वो आते है solitaire general अभी जो इंडिया के attorney general है none other than KK Venu Gopal है भी attorney general बहुत important है KK Venu Gopal is the attorney general of India और अभी जो बनाये गया है solitaire general वो तुशार मेहता को बनाये गया for June 30, 2020 के tenure तक के लिए इनका tenure रहेगा June 13, 2020 now move करेंगे दोस्तों next part की तरफ yes he is Priyank Kanun Go Priyank Kanun Go one of the most important recruitment we can say that Priyank Kanun Go इन्हें बनाये गया है chairperson national commission for protection of child याद रखियेगा इनका recruitment हुआ है chairperson for national commission for protection of child national commission for protection of child बहुत important है ये child protection के लिए जो commission बनी थे उसमें इनका chairperson के form में appointment हुआ है for three years ये जो होता है NCPCR ये जो project रहता national commission for protection of child ये government of India चलाती है और government of India के जो ministry रहती है child ministry women and child development ministry वो चलाती है और इसकी जो establishment हुई थी it was based on the act child right act child right act cpcr act 2005 बहुत ये important है NCPCR के जो establishment हुई थी वो child right act cpcr act 2005 के basis के हुई थी दोस्तो now proceed करेंगे next appointment की तरफ yes he is none other than Nimesh Shah Nimesh Shah ये इनकी appointment हुई है वो assistant of mutual fund of India association of mutual fund of India जिसे हम AMFI बोलते है sorry दोस्तो AMFI AMFI का मतलब होता है association of mutual fund of India यहां पे chair person के रूप में इनकी appointment की गई है दोस्तो बहुत ध्यान रखिएगा he will replace A. Bala Shubramaniam A. Bala Shubramaniam जो पहले इसके head थे AMFI के head थे और A. Bala Shubramaniam आपको याद रखना होगा he is also the CEO of Adit Birla Sun Life A. Bala Shubramaniam जो थे वो आदित्य बिरला Sun Life के CEO भी थे दोस्तो So निमेश शाह appointed as the AMFI Association of Mutual Fund of India के chair person के रूप में इनकी appointment की गई है Yes सब को पता है यह कौन है दोस्तो यह फॉर्मर डेपुटी गवर्नर अफ आर्बी आई हैं जिनका नाम है एसेस मुंद्रा एसेस मुंद्रा important news क्या है कि इनका tenure 2017 में जुलाई में एंड हो चुका था बट जो बैंक बजार करकी एक कंपनी है बैंक बजार बैंक बजार कंपनी ने एसेस मुंद्रा को अपना अडवाइजर ने उक्त किया है अडवाइजर बनाया है दोस्तो और आपको बता दो दोस्तों कि बैंक बजार के जो CEO MD है वो है अधित्य शेट्थी याद रखने वाली बात है यह news बहुत ही most important है because he is the former RBI governor of deputy governor of India now proceed करेंगे friends next की तरफ दिखिए यहाँ पर आपको एक चीज दिख रहा होगा एक figure में आपको दिख रहा है यह ministry of state for external affair में थे external affair ministry में थे दोस्तों क्यूं इन्हें resign करना पड़ा क्यूंकि इनके उपर sexual harassment के cases थे 16 cases थे sexual harassment के दोस्तों इस कारण से इन्हें resign करना पड़ा था बहुत important news है M.J. Akbar one of the important news now proceed करेंगे next की तरफ yes he is none other than सज्जन जिन्दल सज्जन जिन्दल सज्जन जिन्दल जो है जैसा कि नाम सब को पता चले जिन्दल तो इनका appointment हुआ है as a treasurer treasurer के post पे इनका appointment किया गया है दोस्तों कहां पे world steel association में one of the important news we can say that world steel association में treasurer के post पे इनका appointment किया गया है दोस्तों पहुत ही important news है यह ध्यान रखिएगा now next yes यह figure में आप दो लोगों को देख रहे हैं तो देखते से पता चल रहा है कि दो persons है तो यहां पे आपको दो news मिलेगा दोस्तों पहला news यह है कि जो अभी cbi के जो director थे आलोक वर्मा जिनका tenure दिसंबर 2018 में खतम होने वाला था उन्हें government of India ने leave दे दिया है means भूमने के लिए चुट्टी दे दिया है और उनके जगह पे एन नागेश्वर राव यह पदभार संभालेंगे दोस्तों means एन नागेश्वर राव will take charge in place of अलोक वर्मा who was the director of cbi एन नागेश्वर राव अभी joint director थे cbi के दोस्तों बहुत ही important news है joint director थे cbi के cbi central bureau of investigation one of the renowned agency of our country yes friends यह proceed करेंगे देखिए यह बहुत ही important है यह news he is none other than Satish Gupta Satish Gupta बहुत important news है Satish Gupta जैसा कि आप सबको पता है you all are aware with Paytm Payment Bank Paytm Payment Bank ने अपना MD और CEO Satish Gupta को नियुक्त किया है Satish Gupta is the new MD and CEO of Paytm Payment Bank अगर बात करें Paytm Payment Bank की तो Paytm की जो company थी उसके जो बोल सकते honor थे वो विजय शर्मा है विजय शर्मा ने उसके establishment की थी Paytm की और Paytm Payment Bank जो था वो मई 2017 में लांच किया गया था सबको पता है Under the Act of Payment Bank के रूल के हिसाब से इसे लांच किया गया था अभी इनसे पहले जो Paytm Payment Bank के MD CEO थे उनका नाम था रेनू शट्टी बहुत ही important है रेनू से टी टी आए वन अब तो इंपोर्टेंट न्यूज रेनू शट्टी इनको रिप्लेस किये यह बैसिकली जो रेनू शट्टी थी यह जुलाई 2018 में ही resignation कर चुकी थी उस समय से यह post vacant था और अभी अभी Paytm Payment Bank ने शतीश कुमार गुपता को अपना MDCO न्यूक्त किया है दोस्तों येस वन अब दा important figure we can say that ये आप याद रखेंगे आपको शायद पता होगा Ethiopia जो है ये एक country है जिसकी capital है Addis Ababa Addis Ababa और currency इसकी सबको पता है बीर है BIR येस ये एटियोपिया कैपिटल है Addis Ababa currency BIR है वहां की पहली president बनी है woman president first ever woman president first woman president है इनका नाम है साहले वर्क जेवडे जैसा वर्क बोलते न जेवडे मिन्स काम बोलता है वर्क जो काम इन्होंने किया है इटियोपिया में वो इनका भोला इस कारण से वहां की लोगों नहीं है अपना president की रूप में इनको accept किया तो याद रखना जब भी अगर आपको आएगा इटियोपिया की new president तो याद रखना है कि जिसका काम बोलता है यानि जिनका वर्क अच्छा है वर्क जेवडे यानि काम बोलता है याद रखना है दोस्तों साहले वर्क जेवडे सही काम किया थे इन्होंने येस नाव नेक्स्ट की तरह प्रोसीड करेंगे येस यह बहुत ही important figure और बहुत ही famous figure we can say that he is none other than महिंद्रा राजपक्त से आप सबको पता है कि महिंद्रा राजपक्त से belongs to yes belongs to स्रिलंका और जब जून 2011 में जब इंडिया का world cup था स्रिलंका के साथ final तो ये उस समय president थे और match देखने के लिए आए भी हुए थे news यह है दोस्तो कि इन्हें point किया गया है as a prime minister of स्रिलंका दोस्तो prime minister of स्रिलंका बस याद रखने वाली बात है स्रिलंका की capital कुलंबो करेंशी स्रिलंकियन रुपी और अभी जो स्रिलंका के जो president है उनका नाम है मैत्री पाला श्री शेना one of the important news मैत्री पाला श्री शेना तो यह चीज़े आपको याद रखनी है दोस्तो नाव प्रोसीड करेंगे new part की तरफ yes screenshot लेना ना भूले दोस्तो yes yes he is the one of the renowned person आप सबको शायद इनका नाम पता होगा he is none other than Michael Higgins Michael Higgins Michael Higgins Higgins आपने Ireland का नाम सुना होगा दोस्तो आपको बता दू Ireland की capital है Dublin और currency है euro Michael Higgins वहां के president बने है reelected president बोल सकते हैं इससे पहले भी यही president ने फिर से reelect किया गया दोस्तो screenshot लेना ना भूले yes next आप सबको पता है यह एक पहुत ही famous personality है she is none other than Angelina Markle Germany का नाम सबने सुना होगा दोस्तो और आप सबको पता है कि Germany में जब से adult fitner का समय था तब से ही chancellor ship आती रही है और Angelina Markle ने यह announcement किया है that she will be step down as a German chancellor in 2021 means 2021 में वो German chancellor के post से resignation दे देंगी यह 2000 2000 से German chancellor के post पे है जर्मन की capital है Berlin और currency है euro दोस्तो वन अप दा important news प्रोसीड करेंगे आज के last appointment की तरफ yes he is none other than अनुपम खेर सबको पता है अनुपम खेर आप सबको पता है कि अनुपम खेर जो थे FTII film and television industry of India जिसे हम बोलते हैं जिसकी headquarter sorry जिसका office पूने में है पूने महारास्ट्रा में है यह FTII के chairman थे अनुपम खेर बट news यह नहीं है दोस्तों the news is that he resigns on the post of chairman अनुपम खेर resign on the post of the post of chairman इन्होंने अपना resignation information and broadcasting ministry को दिया है याद रखिएगा अगर इन्हें resignation देना होता है तो FTI जो है information and broadcasting ministry को दिया है नहीं होने अपना resignation जिसके head राजवर्धन सिंग राठोर है राजवर्धन सिंग राठोर और राजवर्धन सिंग राठोर जो है वो नौर्थ जैपूर से member of parliament है दोस्तों so friends if you are really enjoying this video इसे share करना ना भूले दोस्तों साथ ही साथ दोस्तों आज का a question जो one of the important news we can say that कि आप सबको पता है कि जपान की जो पासपोर्ट होती है हर एक country की passport होती है अपनी यूनि जो जपान की passport है उसे world का सबसे powerful passport के रूप में पहचान मिली है जपान के passport पे visa on time and visa on arrival near about 190 countries में available है second number पे Singapore है and third number पे Germany France and Germany और France दोनों के दोनों है third number पे अगर बात कीज़े अपने इंडिया की तो इंडिया की passport की power 81th position पे है जिसमें हमें इंडिया से अगर हमें पारवान पास passport है तो 60 nations 60 countries में हम visa on arrival and visa on visa free जिसे हम बोलते है वो हम travel कर सकते हैं दोस्तों friends if you are really enjoying this video thank you very much for watching this video please इसे like करना और अपना comment करना न भूले for any type of improvement and suggestions feel free to say thank you very much for watching this video दोस्तों आने वालस में मैं appointment for November और जो भी most important topics रहते हैं जो पूछे ही जाते हैं उनकी मैं list लेके आऊंगा so keep connecting to me thank you very much